करवा चौथ हो या दिवाली हो, किसी भी फ़ंक्शन में बनाए एकदम रसीला खट्टा meetha bada, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट। हाय दोस्तों, नमस्कार। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, हम भी अच्छे हैं। तो हम किचन में आ गए हैं और हम ले लिए हैं 300 ग्राम के जितना ये धोई है, धुला हुआ urad dal, जिसे हम ना रा, एक रात के लिए भिगो करके रख दिए थे और उसे तीन से चार पानी अच्छे से धुल लिए हैं। और फिर हम मिक्सी जार उठाएँगे, उसमें बिना पानी के डालेंगे। इसमें पानी अभी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, बिना पानी के थोड़ा थोड़ा जब पीस लेंगे, अगर नहीं पिसा पाएगा तब जाके हम इसमें पानी दो थोड़ा सा ऐड करेंगे। फिर हम इसमें थोड़ा नमक, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, थोड़ा हल्दी और एक बड़ी इलायची और थोड़ा सा हींग डाल देंगे। बड़ी इलायची का छिलका हटा देंगे, सिर्फ दाना को डालेंगे और इसे हम पीसेंगे। अगर नहीं पिसा पाएगा तब जाके हम इसमें ना आधा कप के जितना, मतलब छोटे कप से आधा कप के जितना पानी डालेंगे और फिर हम इसे दरदरा सा पेस्ट बनाएंगे। एकदम फाइन भी नहीं होना सही होना चाहिए और बहुत ज़्यादा दरदरा भी नहीं होना चाहिए। तो थोड़ा सा पीसे हैं तो अभी नहीं पिसा पा रहा है तो थोड़ा सा पानी हम इसमें डाल दिए हैं और पानी डालकर ऊपर नीचे मिला देंगे। फिर इसे एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे। जब ये पेस्ट बनता है ना तो इसका कलर थोड़ा सा लाइट हो जाता है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम फ्लफ़ी हो गया है एकदम अच्छे से। और फिर इसे ना एकदम बढ़िया से करीब दस मिनट तक इसे फेंटना है। और देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम पिस गया है ये, ना ही ज़्यादा फाइन है और ना ही ज़्यादा दरदरा है, हल्का हल्का दरदरा है। फिर हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा साबुत जीरा और डाल देंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा, मतलब दो पिंच के जितना हम इसमें बेकिंग सोडा डाले हैं। और इसे डालकर एकदम अच्छे से फेंटेंगे। आठ से दस मिनट तक हम इसे फेंटेंगे। जब इतना ज़्यादा फेंट लेंगे ना तो ये इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और फिर पानी में डालेंगे ना तो ये पानी में तैरने लगेगा। तो पानी में तैरने के बाद भी हम इसे दो मिनट तक फेंटे थे। जितना ही फेंटाएगा उतना ही ये एकदम फुला फुला और रसीला बनेगा। फिर हम उसे बैटर को साइड में रख देंगे और ज़्यादा बैटर को पतला नहीं करना है, नहीं तो वो ना तेल सोखेगा तलने में। फिर हम कर, एक कढ़ाई चढ़ा देंगे, उसमें दो चम्मच की जितना छोटे चम्मच से सरसों का तेल डालेंगे और एक चम्मच ना हल्दी हम थोड़ा सा पानी में घोल कर रेडी रखेंगे। और जैसे ही तेल गरम हो जाएगा फिर हम इसमें डाल देंगे जीरा एक चम्मच। इससे ना स्वाद बहुत अच्छा आता है, ये एकदम खट्टा मीठा रसीला बन कर के रेडी होता है। मेरे यहाँ ना बहुत ज़्यादा इसे पसंद किया जाता है। फिर सूखी लाल मिर्च डाल देंगे, थोड़ा थोड़ा तोड़ कर डालेंगे ताकि अंदर का तीखा थोड़ा सा बाहर निकल के आए। फिर हल्दी जो है ना अच्छे से मिर्चा चटक जाएगा और जीरा, तो हल्दी हम इसमें डाल देंगे। और हल्दी थोड़ा थोड़ा जब उबल जाएगा, पक जाएगा, जैसे दो से तीन मिनट के लिए, क्योंकि बहुत कम मात्रा है ना तो इसलिए इसमें ज़्यादा हल्दी डाल मतलब देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच की जितना नमक, क्योंकि एक खट्टा मीठा बनेगा ना तो इसलिए इसमें नमक भी बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा। फिर हम इसमें डाल देंगे, जैसे कि एक पाव में ना आधा केजी के जितना ना चीनी लग जाएगा, ये 600 ग्राम के जितना चीनी है और चीनी डालकर इसमें पानी डाल देंगे एक लीटर के जितना। तो आप चाहें ना तो अपने हिसाब से मतलब मोटा या पतला कम मीठा या ज़्यादा मीठा बना सकते हैं, पर ना हम थोड़ा सा हल्का मीठा बनाए थे तो इसलिए थोड़ा चीनी अभी हम कम ही लिए हैं। तो उसके बाद से हम इसमें एक चम्मच भर के आमचूर पाउडर डाल देंगे। तो आपके पास ना अगर का, कानपुरी खटाई हो या अचार के भी खटाई इसमें डाल सकते हैं आम का तो उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। या इमली का पल्प घोल कर उसे भी इसमें डाल सकते हैं। और इसे ना आठ से दस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे धीमी आंच पे। एक इसका चाशनी नहीं बनाना है, एक तार दो तार का के मतलब चाशनी नहीं बनाना है। और ये recipe जो है ना हमारे यहाँ दिवाली हो या मतलब कोई भी मतलब घर में खुशहाली आती है ना तो ये वाली recipe मेरे यहाँ ज़रूर बनता है और बहुत टेस्टी लगता है और मेरे बच्चे और मेरे फैमिली वाले काफ़ी पसंद कर, करते हैं इसे। फिर हम क्या करेंगे ना, एक कढ़ाई चढ़ा देंगे, उसमें सरसों का तेल डालेंगे और थोड़ा सा रिफाइन ऑयल डालेंगे। तेल को एकदम धुआंधार गरम करेंगे और गैस धीमा कर देंगे, फिर हम उसमें हम इसे डालेंगे। अगर स्लो मतलब कम गरम तेल में डाल देंगे ना तो चिपक जाएगा और अच्छा नहीं बनेगा, तेल भी सोख लेगा। तो तेल जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाएगा, फिर गैस को एकदम से धीमा कर देंगे और फिर इसमें अपने हिसाब से बड़ा या छोटा साइज़ हम इसमें डाल देंगे। तो इतना जल्दी था कि मैं इसे ना देर तक रेस्ट पे नहीं रख पाई थी। बहुत फटाफट मेरा बेटा परेशान कर रहा था और कुछ काम भी था, कुछ खिलाना भी था, तो इसलिए मैं इसे ज़्यादा देर तक रेस्ट पे नहीं रखी थी, पर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। तो ये वाली recipe हम इससे पहले भी अपने चैनल पे अपलोड कर चुके हैं, पर हर बार हर टेस्ट का हो ही जाता है। तो ये देखिए, और इसे ना पाँच से छः मिनट लगेगा एक बैच के तलने में धीमी आंच पे, नहीं तो अंदर कच्चा हो जा, रह जाएगा और ऊपर से लाल हो जाएगा। तो इसे इसी तरीके से सारे बैच वाला हम सेक लेंगे, मतलब तल लेंगे। एकदम अंदर रुई के जैसे हो जाता है फूला फूला। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया फूला फूला बना है ना। अभी और ज़्यादा फेंटेंगे ना तो जैसे कि हमने बताया कि टाइम थोड़ा कम था और जल्दी था। और फिर क्या करेंगे, चाशनी आठ से दस मिनट पक गया था, उसे हम उतार दिए थे। और गरम चाशनी में ही सारे बड़ा को हम उससे फॉक से मतलब कांटा वाला चम्मच से दो जगह होल कर देंगे और फिर इसमें डुबा करके एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। एक प्लेट लगा देंगे, छोड़ देंगे। अगर मेरा recipe आपको पसंद आएगा तो please like share and comment ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो ये देखिए कितना रसीला बन करके रेडी।